हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class twelfth. Class twelfth exercise 1.1 question number one to six हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें हम पढ़ रहे हैं इक्विवेलेंस रिलेशन के बारे में। क्या है क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन है show that the relation R in the set A. एक सेट ए है of all the books of in a library of a college. एक कॉलेज की लाइब्रेरी में जो बुक्स हैं उनके बारे में दिया गया एक set A given by R is equal to X Y such that X and Y have same number of pages is an equivalence relation. आपको एक रिलेशन दे रखा है कि एक्स और वाई दो बुक हैं, दोनों के अंदर सेम नंबर ऑफ पेजेस हैं, तो ये बताना है कि वो इक्विवेलेंस रिलेशन है या नहीं। देखो first the set A is the set of all books in the library of a college. Set A हमारे पास क्या है कि जो कॉलेज में लाइब्रेरी है उसके अंदर जितनी भी बुक्स हैं उन सभी बुक्स का क्या है हमारे पास एक सेट है। और उसके बाद हमारे पास R is equal to relation है such that X Y such that X and Y have the same number of pages. फिर उसके अंदर एक्स और वाई ऐसे सेट्स बनाने हमें जिसके अंदर सेम नंबर ऑफ पेजेस हैं। सेम नंबर ऑफ पेजेस है, it means जो हमारे पास सेम बुक्स हैं सिर्फ उन्हीं का हमारे पास एक सेट ले रखा है हमने। तो देखो कैसे, now R is reflexive since X X belongs to R as X and S X has the same number of pages. अब हमारे पास जैसे मैथ्स है, मैथ्स की बुक है, तो मैथ्स की अगर हमारे पास दो बुक हैं, दोनों के अंदर सेम नंबर ऑफ पेजेस मिलेंगे, तो या तो फर्स्ट बुक को उस दोनों बुक को में से कोई भी, अगर एक, एक का नाम मैंने एक्स रख दिया उन बुक्स में से, एक का नाम मैंने वाई रख दिया, तो अगर एक्स और वाई दोनों को इक्वल है जब हमारे पास, तो एक्स एक्स के भी तो इक्वल है, वो खुद के भी इक्वल हो गई, इसीलिए क्या वो हो जाएगा, वो रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। X and Y have the same number of pages, जिसके अंदर सेम नंबर ऑफ पेजेस थे तो X X belongs to R. एक जैसे दो बुक है, दोनों में पेज सेम होंगे, the number of pages. Let X Y, दूसरा हमने ले लिया, दो बुक हैं, एक एक्स है एक वाई है, दोनों बिलोंग करते हैं आर से। अगर एक्स और वाई के अंदर दोनों के अंदर सेम पेज है तो दूसरी कंडीशन क्या होगी, वाई और एक्स में भी सेम पेज होंगे, क्योंकि एक्स में अगर हमारे पास हंड्रेड पेज हैं तो वाई में भी हंड्रेड है। अब दूसरी कंडीशन में क्या होगा, वाई में हंड्रेड है तो एक्स में भी कितने हैं, हंड्रेड है, तो ये भी इक्वल हो जाएगा, तो Y X belongs to R हो जाएगा, आर is symmetric हो जाएगा। उसके बाद हमारे पास तीन बुक ले लेंगे कि X Y belongs to R and Y Z also belongs to R. Then हमें क्या देखो, एक्स और वाई है उनके अंदर सेम नंबर ऑफ पेजेस हैं। दूसरा क्या है, वाई और जेड के अंदर भी सेम नंबर ऑफ पेजेस हैं। एक्स में हंड्रेड थे, वाई में भी हंड्रेड हैं, और थर्ड में क्या आ गया कि वाई में कितने थे, हंड्रेड थे, तो जेड में भी कितने हो गए, हंड्रेड। अब एक्स और जेड में भी कितने हैं, हंड्रेड हंड्रेड पेज हैं, तो एक्स एंड जेड है the same number of pages, so X और Z belongs to R, then R is a transitive.
और जब हमारे पास रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती हैं तो हम क्या बोल देंगे, R is an equivalence relation. तो जो हमारे पास आर है वो क्या है, इक्विवेलेंस रिलेशन। नेक्स्ट है question number 8, show that the relation R in the set A. एक सेट ए है जिसके ऊपर रिलेशन दिया हुआ है 1 2 3 4 5, given by R is equal to A B such that A minus B mod is even, कि जो ए माइनस बी का डिफरेंस है वो हमेशा क्या आएगा, इवन। मोड का मीनिंग क्या है कि one minus four, uh, sorry, one minus five कर दो या फाइव माइनस वन कर दो, दोनों में क्या आ रहा है डिफरेंस 4 है, तो दोनों पेयर लेंगे, 1 5 भी ले सकते हैं और 1, अ, 4 5 1 भी ले सकते हैं। Is an equivalence relation. पहले तो यही प्रूव करना है कि इक्विवेलेंस रिलेशन है। Show that all the elements of, उसके बाद क्या दे रखा है, 1 3 5 are related to each other, कि इसके जो 1 3 5 जो एलिमेंट है वो हर एक से खुद से रिलेटेड है। जैसे 1 और 3 का डिफरेंस 2, 1 और 5 का 4, 3 और 5 का डिफरेंस 2 आ जाएगा। तो सारे एक दूसरे से रिलेटेड और सारे रिलेशन में भी आ गए हमारे पास। And all the elements of 2 4, और एलिमेंट्स जो हमारे पास 2 4 are related to each other, वो भी खुद एक दूसरे से रिलेटेड हैं, 2 4 से और 4 2 से। But no element of 1 3 5 is related to any element of 2 4, लेकिन 1 3 5 का जो एलिमेंट है 2 4 से रिलेटेड नहीं है। क्यों नहीं है? देखो 1 और 2 का डिफरेंस 1 आ गया, 1 और 4 का 3 आ गया, इवन नंबर नहीं आ रहा है ना, 3 और 2 का 1, 3 4 का 1, 5 और 2 का 3, 5 और 4 का 1, तो कोई भी इवन नंबर नहीं दिया इसलिए रिलेटेड नहीं है। देखो कैसे करना है। ए हमारे पास सेट दे रखा है 1 2 3 4 एंड 5, एंड are हमारे पास है A B such that A minus B mod is even. It is clear that, तो ये हमारे पास क्लियर है any element of A belongs to A, कि इसका हर एक एलिमेंट खुद से बिलोंग करेगा, क्योंकि 1 माइनस 1 का डिफरेंस 0, 2 माइनस 2 का डिफरेंस 0, क्योंकि हर एक का 1 1 2 2 3 3 ऐसे पेयर बना देंगे और उनका डिफरेंस क्या आएगा 0, और 0 कैसा नंबर होता है इवन, तो क्या आ जाएगा आर इज ए रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। दूसरा हमारे पास क्या है A B belongs to R, उसके बाद हमने दो एलिमेंट है A B belongs to R, A minus B is even, क्योंकि कंडीशन में दे रखा है कि इन दोनों का जो है इवन आएगा। और दूसरी कंडीशन क्या कर दी, इसमें से मैंने माइनस बाहर ले लिया तो क्या हो जाएगा B minus A is also even आएगा। क्यों? क्योंकि मोड है, मोड से हमें कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, मोड है तो फिर भी कैसा आएगा हमारे पास, जो भी नंबर आएगा वो कैसा आएगा पॉजिटिव आएगा, तो हमारे पास कैसा आएगा वो भी इवन आएगा। जैसे ए की वैल्यू मान लिया मैंने 4 ले ली, ए की वैल्यू मैंने 1 ले ली और बी की वैल्यू मैंने 3 ले ली, A B belongs to R, तो 3 ए और 1 है वो भी बिलोंग करेगा आर से। कैसे? क्योंकि यहाँ से तो हमारे पास 1 माइनस 3 कितना आ जाएगा माइनस टू, और मोड है तो भी क्या आएगा 2। इधर से अगर हम करेंगे 3 माइनस 1 ये भी कितना आएगा 2, दोनों क्या है इवन नंबर, तो 1 3 भी बिलोंग करता है और 3 1 भी आल्सो बिलोंग्स टू, तो क्या बोल देंगे आर इज ए सिमेट्रिक।
उसके बाद है A B belongs to R, B C belongs to R, A minus B is even and B minus E is even. जैसे वन थ्री ले लिया हमने, उसके बाद हमने ले लिया one three belongs to R और three five belongs to R, दोनों का डिफरेंस टू है तो वन फाइव है वो भी बिलोंग करेगा आर से, क्योंकि वन और फाइव का डिफरेंस भी कितना आया फोर, और फोर भी क्या है इवन नंबर, तो आर क्या हो जाएगा हमारे पास transitive. Hence R is an equivalence relation. जब तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई तो क्या बोल देंगे आर भी क्या है इक्विवेलेंस रिलेशन। उसके बाद दे रखा है now all elements of the set one two three are related to each other as all the elements of this subset are odd. तो वन टू थ्री है, वन टू थ्री हमारे पास ऐसे एलिमेंट है, अगर इनको हम करके देखते हैं तो वन और टू का डिफरेंस वन, वन और थ्री का हमारे पास क्या आ जाएगा टू, वन और टू है शायद एलिमेंट, वन और टू एलिमेंट्स हैं। तो ये जो दो एलिमेंट्स हैं एक दूसरे से जब हम रिलेट करते हैं तो कोई भी इवन नंबर नहीं देता, कैसे नंबर दे रहे हो odd number. Thus the modulus of the difference between any two elements will be even. लेकिन क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि दोनों का जो डिफरेंस है उसका मॉडुलस है वो क्या आ जाए इवन आ जाए, ये तो नहीं हुआ। इसी तरह similarly all elements of the set two four, इसी तरह से टू फोर के निकाल लिए, यहाँ पे जो एलिमेंट है वो मेरे ख्याल से वन थ्री फाइव है, मैंने गलती से लिख दिया वन थ्री फाइव, हाँ वन थ्री फाइव आएगा, यहाँ पे जो एलिमेंट है वो हमारे पास आएगा वन थ्री फाइव। तो टू फोर भी हमारा इसी तरह से आ जाएगा। टू फोर को अगर हमने रिलेट किया तो इवन नंबर आएगा, टू माइनस फोर कर दिया या फोर माइनस टू कर दिया, टू आएगा। Also no element of the subset one three four can be related to every element of two four. अगर हम इनके एलिमेंट्स को रिलेट करेंगे तो कोई भी एलिमेंट रिलेट नहीं होगा, as all elements of one three five are odd. तो इसके जो वन थ्री फाइव हैं वो सभी ओड हैं and all elements of two four are even. इसके जो एलिमेंट्स है वो इवन है। Thus the modulus of the difference between the two elements will not be even. और इन दोनों का, इनका अगर हम करेंगे तो एक इवन है एक ओड है, और इवन और ओड का जब हम डिफरेंस निकालेंगे तो वो कभी भी इवन नहीं हो सकता। ठीक है, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। नेक्स्ट है question number nine, show that each of the relation R in the set A is equal to x belongs to Z and x हमारे पास क्या है जीरो लेस देन या equal to zero to twelve given by first है आर हमारे पास A B such that A minus B mod is a multiple of four. किसका जो माई डिफरेंस निकाल लेंगे, देखो मोड है तो प्लस माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमें, ज़ीरो माइनस फोर लिखो या फोर माइनस ज़ीरो लिखो तो वो क्या आना चाहिए, फोर का मल्टीपल आना चाहिए। और दूसरा क्या है कि इक्वल होना चाहिए। Find the set of all elements related to one in each case. और जो सेट वन से हमारे पास रिलेटेड है हर एक के वो केस निकालनी है। ए हमारे पास क्या है, एक्स बिलोंग्स टू जेड दे रखा है हमारे पास, और <clears throat> इसकी जो लिमिट है वो कहाँ से कहाँ तक है, ज़ीरो से ट्वेल्व तक है। ज़ीरो से ट्वेल्व तक है तो zero one two three up to twelve तक हमने नंबर्स लिख लिए।
फर्स्ट में हमारे पास क्या दे रखा है, R is equal to A B such that A minus B mod is a multiple of 4, कि वो 4 का मल्टीपल होगा। For any element A belongs to A, हमारे पास कोई भी एक एलिमेंट है वो खुद से बिलोंग करता है। We have A belongs to A belongs to, A, A belongs to R, क्योंकि अगर ए ए की वैल्यू मैंने वन वन रख ली तो वन माइनस वन का डिफरेंस क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा, और ज़ीरो है वो 4 का मल्टीपल है। ज़ीरो एक ऐसा नंबर है जो सभी का मल्टीपल है, तो इसको हम क्या बोल देंगे, आर इज ए रिफ्लेक्सिव। दूसरा है A B, A B is a multiple of 4। A B अगर हमारे पास 4 का मल्टीपल है, मैंने नंबर ले लिया 1 और 5, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एग्जाम्पल के लिए ले लिया हमने 1 5, 1 5 है, इनका डिफरेंस 4 हो गया और 4 4 का मल्टीपल है। उसके बाद हमारे पास क्या हो जाएगा, 5 1, वो भी बिलोंग करेगा क्योंकि 1 माइनस 5 का भी मोड है, ये भी 4 आएगा, और 5 माइनस 1 है, इसका भी मोड है, ये भी 4 आएगा, दोनों इक्वल आएंगे तो क्या बोल देंगे, ये भी बिलोंग करता है और ये भी बिलोंग करता है, तो क्या आ जाएगा, आर इज ए सिमेट्रिक। इसी तरह से थर्ड कर देंगे, 1 5 हो गया, 5 1 हो गया, 1 5 तो है ही हमारा बिलोंग्स टू आर, इनका डिफरेंस आ गया हमारे पास। उसके बाद हमने ले लिया 5 और 9 बिलोंग्स टू आर, 5 और 9 का डिफरेंस 4 हो गया, 4 का मल्टीपल है, और फिर हमारे पास किसका होना चाहिए, 1 और 9, 1 और 9 का डिफरेंस कितना आ जाएगा, 8 आ जाएगा, और 8 किसका मल्टीपल है, 4 का, तो क्या बोल देंगे, ये भी हमारा बिलोंग करेगा। तो ए सी है, ए बी सी तीन ले रखे थे हमने, ए बी और बी सी बिलोंग करते हैं आर से, तो ए सी भी बिलोंग करेगा आर से। R is a transitive, hence R is an equivalence relation. The set of element related to 1 is, 1 से रिलेटेड है जो हमारे पास है वो उनका लिखना है हमें एज। देखो 1 माइनस 1 कर देंगे 0, 5 माइनस 1 कर देंगे कितना आएगा, 4 आ जाएगा, और 9 माइनस 1 का मोड 8 आ जाएगा, is a multiple of 4, जो कि सभी के सभी मल्टीपल हैं 4 के। 1 से रिलेटेड यही थे हमारे पास। नेक्स्ट है सेकंड में हमारे पास R is equal to A B such that A is equal to B, A और बी दोनों इक्वल दे रखे हैं, तो देखो ए और बी इक्वल दे रखे हैं तो 1 1 2 2 3 3, फर्स्ट कंडीशन पहले ही सेटिस्फाई हो गई, क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव। दूसरा हमारे पास क्या आ जाएगा कि ए बी और बी ए दोनों इक्वल होंगे, A B is equal to A है और A is equal to B है, तो यहाँ पे तो हम क्या बोल सकते हैं, लेट ए और B belongs to R, it means A is equal to B. दूसरा क्या है, अगर ए बी के इक्वल है तो बी ए के भी इक्वल है, उससे हम क्या बोल देंगे, B A B belongs to R, so R is a symmetric. Now let A B belongs to R, B C belongs to R, A B के इक्वल और बी सी के इक्वल है तो ए बी सी के इक्वल होगा, इक्वल होगा तो A C also belongs to R, R is a transitive. और जब हमारे पास तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो हम क्या बोल देंगे, equivalence relation is satisfy. The elements in R that are related to 1 will be those elements from set A which are equal to 1. Hence the set of elements related to 1 is a anti 1. कि इससे हमारे पास ये पूछ रखा था कि all elements related to first in each case, हर एक में फर्स्ट केस से जो रिलेटेड है वो, वो हमने ऊपर भी लिख दिया था और यहाँ भी मैंने बता दिया। नेक्स्ट है question number 10। Question number 10 में आपको क्या देना है, give an example of a relation which is, आपको एग्जाम्पल्स देने हैं जो पूछ रखा है उसके अकॉर्डिंग हमें एग्जाम्पल देने हैं कि क्या क्या है। फर्स्ट में आपसे पूछ लिया symmetric but neither reflexive nor transitive. हमें एक ऐसी कंडीशन लिखनी है कि सिमेट्रिक है बट ना वो रिफ्लेक्सिव ना ट्रांजिटिव। ए हमने सेट ले लिया 5 6 7। Define a relation, a relation define कर लिया जिसके अंदर एलिमेंट है 5 6 और 6 5। अब देखो relation R is not reflexive, जो रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। कैसे? क्योंकि ना इसके अंदर 5 5, ना इसके अंदर 6 6, ना 7 7, 5 5 6 6 7 7 not belongs to R. Now as five six five six है वो बिलोंग करता है आर से एंड 6 5 है वो भी बिलोंग करता है आर से, तो क्या हो जाएगा आर is a symmetric हो गया, तो सिमेट्रिक बन गया हमारे पास, ठीक है। थर्ड हमारे पास क्या आएगा, 5 6 बिलोंग्स टू आर और 6 5 है वो भी belongs to R, but 5 और 5 not belongs to are, तो ये भी क्या हो जाएगा not transitive. यही हमें बताना था कि ओनली सिमेट्रिक होना चाहिए, तो सिमेट्रिक तो हो गया बट ना ये रिफ्लेक्सिव है ना ये ट्रांजिटिव। अपने पास से हम कोई भी ऐसे एग्जाम्पल ले सकते हैं। सेकेंड है transitive but neither reflexive nor symmetric, only transitive show करना है हमें। हमने एक कंडीशन शो गई R is equal to A B such that A less than B for any A belongs to R we have A A not belongs to R. अब देखो ये दे रखा है ए लेस देन बी, अगर ये इससे लेस होगा तो इक्वल नहीं होगा, इक्वल नहीं होगा तो रिलेशन में नहीं आएगा, और रिलेशन में नहीं है तो not reflexive हो जाएगा कि वो नंबर है वो खुद के इक्वल नहीं है। तो since A can not be strictly less than itself, A है वो खुद से लेस नहीं हो सकता, वो तो इक्वल होगा। In fact A is equal to A होता है जबकि, तो R is not a reflexive. दूसरी कंडीशन क्या है कि 1 2 बिलोंग्स टू आर से, कि जो 1 है वो लेस है 2 से, but 2 is not less than 1, लेकिन 2 है वो तो 1 से लेस नहीं है, तो क्या हो जाएगा 2 1 not belongs to R, R is not a trans symmetric. Third है A B and B C belongs to R. अब ए है वो लेस है बी से और बी है वो लेस है सी से। मान लीजिए ये हमारे पास क्या है 1, 1 से 3 है और ये हमारे पास है 3, ये है 5। अब देखो 1 लेस है 3 से और 3 लेस है 5 से, तो 1 5 से भी लेस हो जाएगा, तो क्या बोल देंगे A less than C, A C belongs to R हो जाएगा, और ये अगर बिलोंग कर गया तो आर क्या हो जाएगा ट्रांजिटिव। यही बताना था हमें। नेक्स्ट है third, Reflexive symmetric but not transitive. Reflexive भी होना चाहिए, सिमेट्रिक भी, और ट्रांजिटिव नहीं होगा। ये हमने फोर सिक्स एट का ले लिया, एक रिलेशन डिफाइन कर लिया जिसके अंदर four four six six eight eight हो जाएगा, फोर सिक्स हो गया, सिक्स फोर हो गया, सिक्स एट एट सिक्स हो गया। तो अब देखो four four six six eight eight reflexive हो जाएगा। दूसरा फोर सिक्स बिलोंग करता है आर से और सिक्स फोर भी बिलोंग करता है आर से, तो हमारे पास सिमेट्रिक भी हो जाएगा। बट फोर सिक्स बिलोंग करता है आर से और सिक्स एट है वो बिलोंग करता है, बट फोर और eight not belongs to R, तो क्या हो जाएगा, not a transitive हो जाएगा। इसी तरह से आपको फोर्थ और फिफ्थ के ऐसे ही एग्जाम्पल नोट करने हैं, ठीक है। ये अपने आप ट्राई करके देखना आपको, क्योंकि हम कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है हमें यही एग्जाम्पल हो, हमारे माइंड में कोई भी एग्जाम्पल हो वही ले सकते हैं, सिर्फ हमारी इन कंडीशंस को सेटिस्फाई करना है। नेक्स्ट है question number eleven, show that the relation R in the set A of points in a plane given by R is equal to, हमारे पास एक रिलेशन शो करना है R in the set A, इस एक सेट ए के ऊपर पॉइंट्स इन ए प्लेन, जो कि एक प्लेन के अंदर पॉइंट्स हैं, R is equal to P Q, distance of the point P from the origin is same as the distance of the point Q from the origin. और P Q ऐसे पॉइंट हैं कि ओरिजिन से P point की भी डिस्टेंस और ओरिजिन से Q point की डिस्टेंस इक्वल है। Is an equivalence relation. Further show that the set of all points related to a point P not equal to 0 0 is the circle passing through P with origin as the center. ये हमें प्रूव करके दिखाना है कि सेट ऑफ ऑल पॉइंट्स की उन सभी पॉइंट्स का सेट जो रिलेटेड है एक पॉइंट P से, क्योंकि P हमारा ओरिजिन पे नहीं है, is the circle, एक सर्कल से पासिंग थ्रू P, जो P point से पास हो रही हैं with origin as a centre, और विद ओरिजिन, ओरिजिन से सेंटर पे। R is equal to P क्या हुआ है हमारे पास दो एलिमेंट्स हैं और distance of P from the origin is the same as the distance of Q from the origin. तो क्लियर है P से P की डिस्टेंस भी वही होगी। अब हमारे पास एक सर्कल है, सर्कल में रेडियस इक्वल होती है, तो वो P Q किसी भी पॉइंट पे ओरिजिन से P और ओरिजिन से Q दोनों पॉइंट इक्वल हैं, तो P P also belongs to R। तो distance of point P from the origin is always the same as the distance of the same point P from the origin, तो R is a reflexive. दूसरा क्या आ गया, P Q belongs to R and then Q P belongs to R, कि P से Q की डिस्टेंस इक्वल है और Q से P की डिस्टेंस भी इक्वल होगी, क्योंकि दोनों के ओरिजिन से तो इक्वल ही है। तो P से Q अगर हमारे पास टेन है, यहाँ से यहाँ तक टेन है, तो यहाँ से यहाँ तक भी कितना होगा, टेन होगा, तो वो भी बिलोंग करेगा, R is a सिमेट्रिक हो जाएगा। Now let P Q and Q S, P से क्यू के डिस्टेंस और क्यू से एस के डिस्टेंस दोनों बिलोंग करते हैं आर से, तो पी और एस के बिलोंग करेगा आर से। जैसे हमारे पास कोई भी, क्योंकि दोनों डिस्टेंस सेम होनी है हमारे पास, मान लिया ये है आपके पास सर्कल, ये पॉइंट पी है, ये पॉइंट क्यू है और ये पॉइंट एस है। कंडीशन क्या है कि पी और क्यू कि इन दोनों का की डिस्टेंस है वो इक्वल है। फिर दूसरे हमारे पास ये बिलोंग कर गया, दूसरा हमारे पास क्या दे दिया, क्यू और एस है। अगर क्यू और एस का सेट है तो it means क्या है कि इन दोनों के डिस्टेंस भी इक्वल है। तो थर्ड में हमारे पास क्या आ जाएगा, पी और एस, तो ओरिजिन से पी की और ओरिजिन से एस की डिस्टेंस भी क्या होगी, इक्वल होगी, तो ये भी हमारा बिलोंग्स टू आर आ जाएगा। The distance of point P and S from the origin is the same, तो पी एस क्या आ जाएगा, also belongs to R. So R is transitive, और जब ट्रांजिटिव भी हो गया, रिफ्लेक्सिव भी हो गया, सिमेट्रिक भी हो गया, तो तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होते हैं, हम क्या बोल देंगे कि रिलेशन कैसा हो गया, इक्विवेलेंस रिलेशन। उसके बाद the set of all points related to P not is equal to zero zero, कि पी एक ऐसा पॉइंट है जो ओरिजिन पे नहीं है, will be those points whose distance from the origin is same as the distance of the point P from the origin. उन जो पॉइंट्स की है, ये पॉइंट छोड़ के कहीं भी पी है कि उस पॉइंट से जो हमारे पास ये डिस्टेंस है ये क्या है कि इससे पी की भी डिस्टेंस, इससे क्या की भी डिस्टेंस, ओरिजिन से वो डिस्टेंस है वो क्या है, सेम रहेगी। या फिर दूसरी हम ऐसे भी बोल सकते हैं अदर पॉइंट्स में, if origin हमारे पास जीरो जीरो है, ये हमारे पास ओरिजिन है zero zero is the origin and O P, O से हमारे पास ओरिजिन है और पी हमारे पास ये है, ओ से पी की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, K. Then the set of all points related to P is at a distance of K from the origin. वो सारे के सारे के से पी से रिलेटेड होंगे जिनकी डिस्टेंस ओ से के होगी। ओ से मीन्स ये जो हमारे सारे के सारे कितनी होगी, के होगी ना सभी की डिस्टेंस, तो वो सभी के सभी किससे रिलेटेड होंगे, पी से रिलेटेड होंगे। Hence the set of points from a circle with the centre as the origin and their circle passes through the point. कि इस पॉइंट से जब हमने इसको ड्रॉ किया तो जिस जो हमारे पास से सर्कल ड्रॉ होता है वो जित-, उसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स आते हैं वो सारे के सारे पॉइंट्स इस पॉइंट से रिलेटेड होंगे। नेक्स्ट है twelfth, show that the relation R define in the set A of all triangles T one T two T is similar to T two is equivalence relation. पहले ये प्रूव करना है कि टी वन और टी टू हमारे पास ऐसे एलिमेंट है कि दो ट्रायंगल्स हैं और दोनों सेम है, सिमिलर हैं, इसको इक्विवेलेंस प्रूव करना है। कंसिडर थ्री राइट एंगल, उसके बाद हमारे पास थ्री राइट एंगल्स दे रखी है। टी वन के अंदर कितनी कितनी है, थ्री फोर फाइव साइड की है, टी टू के अंदर five twelve and thirteen sides की, टी थ्री में सिक्स एट एंड टेन की। Which triangles among T one T two and T three are related. अब R is equal to T one T two है, T one is similar to T two, ये तो हमारे पास पहले से ही है कि टी वन है वो सिमिलर है टी टू के।
तो रिफ्लेक्सिव हो जाएगा, टी वन है वो टी वन के भी सिमिलर होगी, तो R is reflexive since every triangle is similar to itself. दूसरा हमारे पास टी वन है टी टू के सिमिलर है, देन टी टू है वो भी हमारे पास सिमिलर होगी किसके, टी वन के, तो T one belong T two belongs to R, T two T one belong also belongs to R, so R is a symmetric. Third हमारे पास टी वन और T two belongs to R और टी टू और टी थ्री, फर्स्ट है वो सेकंड के इक्वल है, सेकंड है वो थर्ड के इक्वल है। अब सिमिलर दे रखी है तो फर्स्ट और थर्ड भी क्या होंगी, सिमिलर होंगी, तो टी वन और T three also belongs to R, so R is a transitive, the R is an equivalence relation. अब हमें ऑब्जर्व करके दिखाना है कि रिलेटेड है या नहीं। टी वन के अंदर है थ्री फोर फाइव और टी टू के अंदर है सिक्स, टी टू के अंदर है फाइव ट्वेल्व थर्टीन। ये तो किसी भी रेशियो में नहीं है, बट अगर हम टी वन और टी थ्री की रेशियो देखते हैं तो क्या आएगी, थ्री और सिक्स, इसके फोर एट, इसके फाइव और टेन, सभी की क्या है वन बाई टू की रेशियो है कि ये थ्री है तो ये इसका टू टाइम्स, ये इसका टू टाइम्स, ये इसका two times, so T one and T three are in the same ratio. तो टी वन और टी थ्री वो सेम रेशियो में है, then T one is related to T three. तो जो टी वन आया हमारे पास वो रिलेटेड है किससे, टी थ्री से। नेक्स्ट है question number thirteen, Show that the relation R defined in the set A of all polygons as R is equal to P1 P2 such that P1 and P2 have the same number of sides is an equivalence relation. What is the set of all elements in A related to the right angle T with sides 3, 4 and 5? अब हमारे पास दे रखा है कि इक्विवेलेंस रिलेशन प्रो करो, पी वन और पी टू दे रखी है, P one and P two है same, same the number of sides, जिसके अंदर सेम पी वन और पी टू हमारे पास दो ऐसी पॉलीगन्स है जिनमें सेम नंबर ऑफ साइड्स है। मान लिया फर्स्ट में थ्री है तो सेकंड में भी थ्री है, तो थ्री थ्री है वो इक्वल है, तो पी वन है वो पी वन के खुद के भी इक्वल होगा, तो क्या हो जाएगा, R is reflexive since P one P two belongs to R. इस फर्स्ट में थ्री है साइड्स, इसमें भी थ्री है तो इसमें थ्री है तो इसमें भी थ्री है, तो P one P two belong करता है आर से, पी टू पी वन भी also belongs to R, so P two and P one have the same number of sides, R is symmetric. फिर इसी तरह P one P two belongs to R and P two P three also belongs to R, then हमें प्रूव करना के क्या दिखाना, पी वन और P three also belongs to R, P one and P three have the same number of sides, उसमें भी सेम साइड्स हो जाएंगे, तो क्या बोल देंगे, आर इज ट्रांजिटिव। तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, आर क्या हो गया, इक्विवेलेंस रिलेशन। उसके बाद the elements in A related, A related to the right triangle triangle with sides 3, 4 and 5। इसके अंदर हमारे पास क्या दे रखा है, 3, 4 और 5 से रिलेटेड पूछ रखी है। Are those polygons which है वो 3 साइड्स है, इससे रिलेटेड कौन सी होंगी जो कि हमारे पास 3 साइड्स से रिलेटेड होगी, क्योंकि 4 और 5 दोनों में क्या है, 3 इंक्लूड होगा। Since T is a polygon with 3 sides, तो हमारे पास टी है वो कैसा होगा, 3 साइड्स का पॉलीगन होगा। Hence the set of all elements in A related to triangle T is the set of all triangles.
जो कि हर एक तरह के ट्रायंगल से रिलेटेड होगा। नेक्स्ट है question number 14, let L be the set of all lines in X Y plane. X Y plane के अंदर जितनी भी लाइंस हैं उन सभी का सेट है L, and R be the relation in L. और आर हमारे पास एक रिलेशन है इन एल, एल के अंदर हमारे पास आर एक ऐसा रिलेशन है define as R is equal to L one L two such that L one is parallel to L two दे रखा है, एल वन है वो एल टू के पैरेलल है। Show that R is an equivalence relation, find the set of all lines related to the line. तो हमें उन सभी लाइंस का निकालना है कि जो इस लाइन से रिलेटेड होंगे, वो सभी लाइन पॉइंट्स का सेट निकालना है। आर हमारे पास एल वन एल टू है जो कि पैरेलल है, L one parallel to L two. अब आर इज रिफ्लेक्सिव, फर्स्ट एक लाइन है वो खुद के भी पैरेलल होगी, तो क्या बोल देंगे R is reflexive as any line L one is parallel to itself. So L one and L one है वो क्या होगी, खुद के भी पैरेलल होगी, और खुद के पैरेलल होगी तो क्या हो जाएगी, equivalent, sorry reflexive. L one L two के पैरेलल है, फर्स्ट लाइन है वो सेकंड के पैरेलल है, ये सेकंड के पैरेलल, तो जो सेकंड है वो भी तो फर्स्ट के पैरेलल होगी, तो क्या लिख देंगे आर इज सिमेट्रिक। फिर है हमारे पास फर्स्ट सेकंड के पैरेलल है और सेकंड थर्ड के पैरेलल है, तो जो फर्स्ट और थर्ड लाइन है वो भी हमारी क्या होंगी, एक दूसरे से पैरेलल होंगी, तो क्या हो जाएगा थर्ड हमारे पास क्या आ जाएगा आर इज ट्रांजिटिव। तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होगी तो आर क्या हो जाएगा equivalence relation. The set of all lines related to the line y is equal to m x plus four is the set of all lines that are parallel to the line. कि इसके अंदर ऐसी कौन सी लाइन्स है जो रिलेटेड होंगी, वो लाइन रिलेटेड होंगी जो इसके पैरेलल होंगी। इसके पैरेलल के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, स्लोप ऑफ लाइन हमारे पास क्या आ जाएगा y is equal to two x plus four है, स्लोप ऑफ लाइन निकाल देंगे y, स्लोप की नोटेशन m होती है, इसका डेरिवेटिव कर देंगे हम, टू एक्स का क्या आ जाएगा टू, या फिर minus a, sorry a by b की फॉर्म में हम लिखते हैं तो हमारे पास उससे भी हम निकाल सकते हैं, m की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी two. It is no that parallel lines have the same slope. अब हमारे पास ये है कि इसके अंदर वो सभी लाइंस पैरेलल होंगी जिनका स्लोप टू है। The line parallel to the given line is of the form y is equal to 2x plus c where c belongs to R. अब ये जो c है ये कुछ भी हो सकता है, two x plus three, two x plus four, two x plus five, two x plus six, two x होना चाहिए, उसके बाद कुछ भी हो, चाहे यहाँ पे कोई भी डिजिट हो, सी वन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, वो सारी की सारी लाइन इससे पैरेलल होंगी। नेक्स्ट है R be the relation in the set 1 2 3 4 given by R 1 2 2 2 One one four four one three three three. अब हमें ये बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। देखो हम देखते हैं कि तीनों कंडीशंस के लिए फर्स्ट हमारे पास रिफ्लेक्सिव होती है तो वन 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 भी है और टू टू भी है इसके अंदर, थ्री थ्री भी और फोर फोर भी रिफ्लेक्सिव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम क्या देखते हैं कि इसका अपोजिट होना चाहिए। जैसे हमारे पास वन टू है तो उसका अपोजिट क्या आना चाहिए, टू वन नहीं है इसके अंदर, ठीक है। One two belongs to R but two one not belongs to R, तो R is a not symmetric, symmetric नहीं है। थर्ड हमारे पास क्या आता है कि थर्ड हमारे पास है one two belongs to R और उसके बाद हमारे पास आ जाए टू किसी से है ही नहीं बिलोंग से, टू टू से है ऐसे तो। इसके अलावा देख लेंगे और कोई एलिमेंट वन थ्री है, वन थ्री हमारा बिलोंग्स टू किससे करता है, आर से बिलोंग करता है, और थ्री टू भी बिलोंग्स टू आर, तो वन और टू है वो भी बिलोंग करता है किससे, आर से। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा। ट्रांजिटिव है तो ये तीनों की तीनों कंडीशन किस में दे रखी है, बी ऑप्शन में। तो क्या आ जाएगा, रिफ्लेक्सिव है, transitive but not symmetric. Sixteen, let R be the relation in the set N. N के अंदर एक सेट दे रखा है R, R is equal to A B such that A is equal to B minus two और बी है वो ग्रेटर देन सिक्स है। Choose the correct answer. R हमारे पास ए बी है, A is equal to B minus two, B greater than six है। सिंस बी ग्रेटर देन सिक्स है, सिक्स से बड़ा है तो two four not belongs to R, two four not belongs to R कैसे आ जाएगा, क्योंकि इसकी वैल्यू टू फोर नहीं हो सकती। ऑल्सो एज थ्री एट ये भी नहीं हो सकता, थ्री और एट भी नहीं हो सकती क्योंकि three not equal to eight minus two, eight minus two कर देंगे सिक्स आ जाएगा। यहाँ पे अगर बी की वैल्यू, ए की वैल्यू हमने थ्री रख दी, यहाँ से हम नोट करके देखते हैं कि ए की वैल्यू हमारे पास क्या है टू और बी की वैल्यू फोर, तो टू और फोर तो नहीं हो सकता। ए की वैल्यू अगर हमने टू रख दी, बी की वैल्यू हमने फोर रख दी, फोर माइनस टू टू, तो बी तो हमारे पास क्या आ गया फोर, फोर हमारे पास क्या हो गया लेस देन हो गया सिक्स, बट बी तो क्या होना चाहिए ग्रेटर देन सिक्स। उसके बाद हमारे पास थ्री और एट है, अब एट है तो ग्रेटर देन सिक्स है, बट थ्री और एट की कंडीशन क्या सेटिस्फाई होती है, देखो थ्री और एट माइनस टू कर देंगे, एट माइनस टू कर देंगे सिक्स, बट वो थ्री के इक्वल नहीं आया तो वो भी नहीं हो सकता। एंड एट इज, अब हमारे पास थर्ड आता है सिक्स और एट, सिक्स और एट के लिए जब हम करके देखते हैं तो ये क्या आ जाएगा, ये हमारे पास सिक्स से बड़ा भी आया और एक साइड हमारे पास क्या है six is equal to eight minus two, eight minus two क्या आ जाएगा सिक्स, दोनों सिक्स आ जाएंगे तो क्या हो जाएगी ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी। Option C is a correct, option D भी नॉट करेक्ट आ जाएगा। ये थी हमारी exercise one point one. Okay, thank you.